है। आप इसको जैसे ही प्रेस करते हैं ये ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाता है। तो यही सब features के तो पैसे दे रहे हैं आप इतने ज़्यादा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Mr Autohub के एक फ्रेश वीडियो में। तो मैं प्रांजल लेकर आ गया हूँ आपके लिए एक और नई कार किया की तरफ से आने वाली ईवी मॉडल्स। किया ने अपने ईवी वे सेगमेंट में दो मॉडल्स लॉन्च कर रखे हैं, EV6 GT Line and EV6 GT Line all wheel drive। आप जो वेरिएंट मेरे सामने देख रहे हैं ये है इसका EV6 all wheel drive variant। अब इस वेरिएंट के अंदर क्या-क्या कुछ खासियत मिलती है और क्या-क्या चीज़ें अच्छाइयाँ हैं यार, क्योंकि इसका जो Price है वो काफ़ी ज़्यादा रखा गया है एंड काफ़ी मस्कुलर ये कार देखने में लगती है। सामने से आप इसका प्रोफाइल देख सकते हैं जो कि काफ़ी ब्रॉड कार है ये एंड स्पोर्टी लुक तो यार इसको काफ़ी ज़्यादा ही प्रोवाइड किया गया है। कोरियन मेड कार ये है एंड इसकी जो परफॉर्मेंस है वो टॉप नॉच रहने वाली है। सो इस वीडियो में हम पूरी तरह से बात करने वाले हैं कार के बारे में सब कुछ ऑल डिटेल, तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में एंड तक देखिएगा एंड आप जान पाएंगे ये कार क्यों एक परफेक्ट ईवी कार है आपके लिए। तो अगर दोस्तों बात किया जाए EV6 के GT Line all wheel drive variant के बारे में, तो अगर चेंजेस की बात करूँ सबसे पहले मैं कर दूं तो देखिए दोनों में चेंजेस आपको सिर्फ एक ही मिलेगा कि इसमें जो पावर आपको प्रोवाइड किया गया वो ज़्यादा प्रोवाइड किया गया, मतलब 321 bhp की पावर प्रोवाइड की गई है, जहां पे आपको GT Line model में आपको 226 bhp की पावर मिलती है। बाकी सब कुछ सेम आपको मिलने वाला है, सभी features भी आपको सेम मिलने वाले हैं एंड प्राइसिंग जो है इसकी अगर बात किया जाए इस मॉडल की स्पेसिफिकली हमारे GT Line all drive variant के लिए, तो आपको इसको शोरूम में लखनऊ में पे करने पड़ेंगे sixty nine lakh sixty five thousand rupees. Almost समझ लीजिए कि ये 70 लाख रुपीज़ में आपकी पड़ जाने। एंड इसका जो लोअर वेरिएंट आप लेते हैं जो कि इसका सिर्फ GT Line variant है, इसकी प्राइसिंग आपको लखनऊ में ऑन रोड 65 लाख तक पड़ जाएगी। सो किया ने अब सबसे पहले आपका दिमाग में एक थॉट आ रहा होगा कि किया ने इतनी महंगी ही ईवी लॉन्च क्यों की। देखिए ऐसा है ना कि आ, बहुत सारी कार कंपनी ने 20 लाख तक लॉन्च कर रखी थी एंड उसके ऊपर अगर आप अपर वेरिएंट में जाते हैं तो वहाँ पे आपको मिलता है 80 लाख के ऊपर, जैसे कि ई ट्रॉन हो गई ऑडी की तरफ से और मर्सिडीज़ की भी कई ईवी आती हैं जो वहाँ पे लॉन्च हो गई थी। बीच का जो सेगमेंट था आपका ना वो 20 लाख से लेकर 80 लाख का सेगमेंट वो पूरी तरीके से खाली रह रहा था। तो उस टाइम पे यहाँ पे किया ने लॉन्च की अपनी EV6, जिसका यार इस सेगमेंट को फिल भी कर दिया, Price में भी इस कम सेगमेंट को फिल भी कर दिया एंड साथ में ये कार परफेक्ट रहेगी आपके लिए। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके कुछ फ्रंट प्रोफाइल के साथ। आप सबसे पहले इसका फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड फ्रंट प्रोफाइल इसको प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे आपको व्हाइट कलर के साथ साथ यहाँ पे ब्लैक कलर टच दिया गया, सभी ब्लैक पियानो फिनिश में प्रोवाइड किए गए हैं आपको। साथ में इसका जो व्हाइट कलर है ना वो पर्ल व्हाइट दिया गया, मतलब इसमें आपको शाइनिंग मिलेगी, नॉर्मल किया की व्हाइट कलर नहीं है यार दोस्तों। तो सामने से आप देखते हैं सबसे पहले इसकी ग्रिल को अगर, तो ये ग्रिल पूरी तरीके से बंद है, सामने किया की बैजिंग आप यहाँ पे ग्रिल में देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कैमरा प्रोवाइड किया गया। साथ में नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ग्रिल प्रोवाइड की गई है एंड ये ग्रिल के अंदर कुछ फीचर मिल जाता है, जैसे ये ओपन हो सकते हैं, ये फ्लैप्स ओपन हो सकते हैं। ये ओपन ऐसे क्यों हो सकते हैं, ये फंक्शनल इसलिए बनाए गए हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे एयर को कार में पहुंचाया जा सके, क्योंकि कार को जब नीड होगी कूल होने के लिए तो ये फ्लैप्स अपने आप ही ओपन हो जाते हैं। सेंटर में आप यहाँ पे देखते हैं रडार सिस्टम आपको दिया गया है, जिससे इसकी, अ, ब्रेकिंग और इन्हांस हो जाती है एंड साथ में इसमें इसमें 10 मोड्स आते हैं एडास फीचर में, हम बात करेंगे उसके बारे में आगे।
अब आते हैं इसके हेडलैम्प्स पे। काफ़ी यूनिक हेडलैम्प्स प्रोवाइड किए गए इस कार के अंदर, जो बाकी किया के किसी मॉडल्स में इस तरह नहीं आते हैं। सामने तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डीआरएस प्रोवाइड जो किए गए वो टू डीआरएस प्रोवाइड किए गए हैं, ऊपर भी और नीचे भी। कार में कुछ इस प्रकार की आपको कीज़ मिल जाती है, यहाँ पे अनलॉक, अनलॉक, होल्ड और साथ में होल्ड फॉर बूट ओपन। आप इससे बूट को ओपन कर सकते हैं और इसको होल्ड करके रखेंगे तो कार स्टार्ट हो जाएगी। ईवी मॉडल है, बहुत ही साइलेंट मॉडल है ये, पता भी नहीं चलेगा कब ये कार आपकी स्टार्ट हो गई। तो so back to the headlights. अब यहाँ पे हेडलैम्प्स को अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको टू प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। हाँ, इसमें भी एक कैच ये है कि इसके अंदर आपको सिंगल एलईडी नहीं, कई सारे स्मॉल एलईडीज मिलते हैं जो कि स्मार्ट हेडलाइट बना देते हैं। अब भाई स्मार्ट हेडलाइट क्या है? तो स्मार्ट हेडलाइट का मतलब ये है कि अगर रात के टाइम आप, आप कार को ड्राइव कर रहे हैं और आपकी कार हाई बीम पे है तो कार ऑटोमेटिकली अपने आप ही लो बीम पे शिफ्ट हो जाती है, या फिर जितना पोर्शन उसे कट करना चाहिए लाइट का वो कट कर देती है। तो इसके वजह से जो सामने के लोग होते हैं, ड्राइवर होते हैं, उनको किसी भी तरीके का इनकन्वीनियंस फील नहीं होती है। तो ये चीज़ बहुत ही अच्छी है सेफ्टी मेजर्स के कम साथ देखा जाए तो। और भी बात किया जाए तो सामने आपको यहाँ चार सेंसर आपको प्रोवाइड किया गया फ्रंट पार्किंग असिस्ट के लिए। साथ में ही कार के में अब साइड प्रोफाइल की अगर बात किया जाए तो साइड प्रोफाइल में आप देखते हैं इसके काफ़ी बड़े टायर सेक्शन दिए गए हैं जो कि यहाँ पे फ्लैप्स का बंद है। ईवी मॉडल इस वजह से अंदर आपको डिस्क ब्रेक प्रोवाइड की गई है। कार, कार के टायर सेक्शन की अगर बात किया जाए जिसमें दो सौ पैंतीस बाय पचपन आर उन्नीस इंच के इसमें टायर्स आपको मिल जाते हैं। ये आपको यहाँ पे पूरा मेटल में प्रोवाइड किया गया है। ये काफ़ी अच्छी चीज़ दी गई है क्योंकि ईवी मॉडल्स में ये यहाँ पे फाइबर का दिया जाता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एरो डायनेमिक से बनाया जा सके, लेकिन यहाँ पे इसकी मजबूती यार किया की टॉप नॉच ही है। आप ओआरवीएम दे सकते हैं, यहाँ पे आपको ओआरवीएम जो प्रोवाइड किए गए हैं वो आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं फुली ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के साथ। यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर्स प्रोवाइड किए गए हैं एंड इसी के नीचे यहाँ पे कैमरा भी प्रोवाइड कर दिया गया है 360 डिग्री के लिए। साथ में जो इसके ओआरवीएम है इसके अंदर भी कई एक, एक फीचर प्रोवाइड किया गया है जिससे मतलब कि यहाँ पे आपको इंडिकेशन मिल जाता है ब्लाइंड स्पॉट के लिए, ताकि आप बम्पर से बम्पर ट्रैफिक में भी इसे ड्राइव ईजिली कर सकें। साथ में आप इसके डोर हैंडल्स देख ही सकते हैं। कार का A pillar, B pillar and C pillar सभी इसमें आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के साथ मिल जाएंगे। ऊपर की तरफ आप देखते हो तो यहाँ पे आपको, अ, सनरूफ प्रोवाइड की गई है, काफ़ी बड़े साइज़ की सनरूफ आपको यहाँ प्रोवाइड कर दी गई है। इसी के साथ जो इसकी, अ, विंडशील्ड है वो काफ़ी ऊपर तक यहाँ पे आती है और यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको पूरा ही ग्लास का फिनिश दिया गया है। सामने की तरफ आप कैमरा देख सकते हैं, वहाँ पे सेंसर प्रोवाइड कर दिए गए हैं ताकि एडास फीचर अच्छे से काम कर सके। साथ में इस कार के अंदर आपको एरो ट्विन वाइपर्स प्रोवाइड किए गए हैं अच्छे क्लीनिंग के लिए। और पीछे हम कार के आते हैं तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये car totally sedan plus SUV के क्रॉसओवर पे बनाई गई है, जिसकी वजह से इसका जो पीछे का लुक है वो थोड़ा सा स्लोपी आता है एंड इसको और ज़्यादा एरोडायनेमिक प्रोवाइड कर देता है। साथ में आप देख सकते हैं कि काफ़ी स्लीक बैकलाइट प्रोवाइड की गई है एंड पूरी ये कनेक्टेड टेल लैम्प्स ही प्रोवाइड किए गए हैं। सेंटर में किया की बैजिंग एंड नीचे की तरफ आपको यहाँ कैमरा प्रोवाइड किया गया है।
एंड उसी के साथ नीचे आपको चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के साथ साथ आपको रिफ्लेक्टर्स प्रोवाइड किए गए हैं। यहाँ पे आपको डक्ट्स भी प्रोवाइड किए गए हैं ताकि अच्छे एरोडायनेमिक दिया जा सके कार को। टर्न इंडिकेटर काफ़ी अच्छे से प्रोवाइड किए गए हैं इस कार के पैक में। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इसके टर्न इंडिकेटर्स दिए गए हैं जो कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि यहाँ पे टर्न इंडिकेटर्स भी प्रोवाइड हो गए हैं। साथ में GT Line की बैजिंग यहाँ पे प्रोवाइड कर दी गई है। यहाँ पे EV6 की बैजिंग प्रोवाइड कर दी गई है। हाँ, आप पीछे से या कहीं पे भी बैजिंग आपको प्रोवाइड नहीं की गई है कि ये EV6 का ऑल व्हील ड्राइव वेरिएंट है। बस आप इसको इसके पेपर्स पे ही जान सकते हैं कि ये EV6 का ऑल व्हील ड्राइव वेरिएंट है। साथ में ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको डिफॉगर प्रोवाइड किया गया है, वॉशर प्रोवाइड किया गया, बट यहाँ पे किसी भी तरीके का आपको वाइपर नहीं प्रोवाइड किया गया। हाँ, ये मैं पूछना चाहूँगा कि ऐसा ये ऐसा क्यों है यार, देते तो अच्छा था। ऊपर की तरफ आप देखते हैं शार्क फिन एंटीना प्रोवाइड किया गया है, यहाँ पे आपको स्पॉइलर प्रोवाइड किया है जो कि वो भी स्लोपी ही आता है। ये तो हो गई हम बैक प्रोफाइल की बात। साथ में आपको यहाँ प्रोवाइड किया गया है इसका चार्जिंग सॉकेट। यहाँ पे आप देख सकते हैं ए सी डी सी चार्जिंग यहाँ पे हम फिट कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर दिया इस बटन को, आप यहाँ पे इंडिकेटर दिया गया है कितनी चार्जिंग कार में बची हुई है। आप इसको जैसे ही प्रेस करते हैं ये ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाता है। तो यही सब features के तो पैसे दे रहे हैं आप इतने ज़्यादा। इंडिकेटर्स आप देख सकते हैं, अभी मैं इसको प्रेस करता हूँ, आप देख लीजिए इंडिकेटर किस तरीके से ब्लिंक होते हैं यार, काफ़ी अच्छी लगती है देखने में। चलिए अब बात करते हैं इसके कुछ बूट स्पेस की। पीछे से बूट कितना ज़्यादा आपको प्रोवाइड किया गया है यार। इसका जो आप ये लुक देख रहे हैं ना, ये ब्रॉड निकला निकाला गया है बाहर बैकलाइट से। अच्छा, इसका यहाँ से आप देख सकते हैं, इसे जो कनेक्टेड है ना वो यहाँ से आपके टायर से नीचे से यहाँ से आप कनेक्ट होते हुए एंड टू एंड जाता है, जिससे इसका जो पीछे का लुक है ना वो काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड हो जाता है, चौड़ी लगती है गाड़ी, काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड कार है। चलिए अब बूट दिखाता हूँ मैं आपको यहाँ से। ऑटोमेटिक बूट ऑटोमेटिक इसमें बूट मिलता है आपको, साथ में हाइड्रोलिक्स प्रोवाइड किया गया है। यार इतना पैसा दे रहे हैं तो ये चीज़ तो आपको मैंडेटरी है, मिलनी ही मिलनी है। यहाँ पे आपको ये प्रोवाइड किया गया ताकि आप अपने बूट को काफ़ी अच्छे से यहाँ पे क्लोज कर सकें, मतलब अच्छे से विजिबिलिटी इसको हटा सकते हैं, मतलब कुछ भी आप इसमें सेव करके रख सकते हैं, अच्छे से सेव रहेगा। साथ में अब यहाँ पे आप देखते हैं काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड इसमें बूट स्पेस मिल जाता है आपको। तो इसके अंदर आपको टोटल 572 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। एंड नीचे की तरफ आपको यहाँ पे कुछ टूल्स भी मिलते हैं। अब इनको टूल्स को मैं एक एक करके आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि इनमें भी काफ़ी ज़्यादा कैच है यार। हाँ, अगर जर्नी के टाइम पे आपके टायर के साथ कुछ हो जाता है तो ये आप यहाँ से अपने टायर को सही कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पंक्चर किट पूरी प्रोवाइड की गई है किया की तरफ से। एंड इसी के साथ आपको एक और चीज़ प्रोवाइड की गई है जो कि सबसे बेस्ट चीज़ इस कार में लगती है मुझे, ये प्रोवाइड किया गया है आपको एक कनेक्टर। अब इस कनेक्टर का फ़ायदा क्या है? इस कनेक्टर का फ़ायदा ये है कि आपके किसी दोस्त या रिश्तेदार के पास अगर ईवी मॉडल है, किया का EV6 मॉडल है, तो आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं एंड उनकी कार से अपनी कार को चार्ज भी कर सकते हैं या अपनी कार से उनकी कार को चार्ज भी कर सकते हैं। तो ये रिवर्स चार्जिंग वाला फीचर भी किया ने काफ़ी अच्छा प्रोवाइड किया गया है, जो इसकी एक यूएसबी है, इसके बिकने के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस और बढ़ा देता है।
एंड उसी के साथ यहाँ पे आपको चार्जर इसका कार का प्रोवाइड कर दिया गया है। जो चार्जर है इस कार के अंदर वो आपको 150 किलोवाट तक का मिल जाएगा। एंड इसमें दो चार्जिंग आपको चार्जेस मिलते हैं। सबसे पहले आएगा 350 किलोवाट का और दूसरा है आपका 150 किलोवाट का। अब जो 150 किलोवाट का चार्जर इसके साथ आपको मिलता है वो इसको चार्ज कर सकता है 10 से लेके 80 परसेंट तक का आपको 48 मिनट्स के अंदर। लेकिन इसके साथ जो आपको 350 किलोवाट का जो चार्जर मिल सकता है, मिलता है, उसमें आपको जो चार्जिंग की स्पीड मिलती है वो ये मिलती है बारह मिनट में आपकी पूरी कार 10 से लेके 80 परसेंट तक कंप्लीट चार्ज हो जाएगी, जो कि काफ़ी फास्ट प्रोवाइड किया गया है। कार का बूट काफ़ी बड़ा है। यहाँ पे कार में आपको पीछे की तरफ यहाँ पे एक 12 वोल्ट का पावर सॉकेट भी प्रोवाइड कर दिया गया है। साथ में आपको बूट लैम्प प्रोवाइड किया गया एलईडी में ही। एंड यहाँ पे आपको एक फ्लैप दिया गया, इसको आप प्रेस करेंगे तो फोल्ड हो जाती है। एंड इधर से भी आप इसको प्रेस करेंगे तो सीट को ऐसे फोल्ड कर सकते हैं, जिससे कंप्लीटली फ्लैट फोल्ड मिलता है एंड काफ़ी ज़्यादा स्पेस कार के अंदर बढ़ जाती है। तो दोस्तों ये तो था आपका इसका बैक प्रोफाइल बूट। चलिए अब चलते हैं इसके कुछ इंटीरियर में एंड वहाँ सबसे ज़्यादा बात करेंगे इसके इंटीरियर के बारे में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा features कार के अंदर प्रोवाइड किए गए हैं। यहाँ पे आपको ओ आर वी एम पे एक्सक्लेमेशन मार्क प्रोवाइड किया गया है, जो कि ब्लिंक होता है जब आप कार को बम्पर से बम्पर ट्रैफिक में ड्राइव करते हैं, जो कि आपकी ड्राइविंग को काफ़ी ज़्यादा इन्हांस कर देता है। चलिए एंटर करते हैं कार के अंदर हम लोग। तो सबसे पहले आप इसके डोर को देख सकते हैं, कुछ डोर इस तरीके का प्रोवाइड किया गया है। सिंपल यहाँ पे ब्लैक ही सिंपल यूज़ किया गया है पूरी कार के अंदर। एंड इसके अंदर आपको सॉफ्ट टच काफ़ी जगह पे प्रोवाइड कर दिया गया है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे भी आपको सॉफ्ट टच प्रोवाइड किया गया है, यहाँ पे भी सॉफ्ट टच प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश का यूज़ किया गया है, जो कि इस पर रैपिंग लगी गई है। एंड नीचे की तरफ आप देखते हैं तो यहाँ पे मेरिडियन का सराउंड सिस्टम आपको मिलता है, जो कि सिक्स स्पीकर्स के साथ आता है। उसके बारे में हम अभी आगे बात करेंगे। यहाँ पे आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश का यूज़ मिलेगा, साथ में आपको यहाँ पे एक सिल्वर फिनिश के साथ यहाँ पे एक डोर हैंडल मिल जाता है। यहाँ पे आपको दो मेमोरी फंक्शन के साथ आपको सीट एडजस्टमेंट मिल जाते हैं। एंड यहाँ पे आपको सभी तरीके के कंट्रोल मिल जाते हैं आपके डोर्स एंड यहाँ पे पावर विंडो के कंट्रोल, साथ में आपके ओ के कंट्रोल्स यहीं पे आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं। और नीचे की तरफ आपको यहाँ पे बॉटल होल्डर प्रोवाइड किया गया है, जो कि इसमें भी सॉफ्ट टच प्रोवाइड किया गया है। यार मतलब प्रीमियमनेस की तो बौछार कर दी है इस कार के अंदर। नीचे की तरफ आपको यहाँ पे स्कफ प्लेट मिल जाएगी। यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं इसकी इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल सीट्स, साथ में ये कार की सीट्स जो हैं वो हीटेड भी हैं, वेंटिलेटेड भी हैं। साथ में यहाँ पे आपको जो यूज़ किया गया है ना, ये लेदर नहीं है, वीगन लेदर दिया गया है। चलिए इसके कार के अंदर एंटर में करता हूँ। सो, दोस्तों अब मैं एंटर कर चुका हूँ कार के अंदर। आप इसका कुछ प्रीमियम लुक देख सकते हैं यार, कितना ही बड़ा डैशबोर्ड लुक प्रोवाइड किया गया है इसके अंदर। एंड इसमें काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट टच भी प्रोवाइड कर दिया गया है। ऊपर की तरफ जहाँ प्लास्टिक इस्तेमाल किया गया है ना, ये हार्ड में नहीं प्रोवाइड किया गया, सॉफ्ट के साथ प्रोवाइड किया गया, सॉफ्ट टच के साथ। यहाँ पे कुछ टेक्सचर भी आपको प्रोवाइड कर दिया गया है। साथ में इस कार के अंदर पूरी तरीके से एम्बिएंट लाइटिंग दी गई है। यहाँ पे आप एम्बिएंट लाइटिंग देख सकते हैं एंड साथ साथ में वहाँ पे भी आपको एम्बिएंट लाइटिंग प्रोवाइड किया गया, डोर्स पे भी प्रोवाइड कर दी गई है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसके स्टीयरिंग व्हील के बारे में। यहाँ पे आपको टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। इस साइड आपको देखेंगे सभी तरीके के आपको कंट्रोल्स मिल जाएंगे।
क्रूज कंट्रोल मिल जाएगा एंड साथ में यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट कंसोल को भी कंट्रोल करने के ऑप्शंस यहाँ मिल जाएंगे। यहाँ पे लेन असिस्ट मिल जाता है, आपको ट्रैक्शन कंट्रोल सभी तरीके के ऑप्शन मिल जाता है एंड एडास के यहाँ पे features मिल जाते हैं। चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले अब इधर साइड देखते हैं राइट में, तो यहाँ पे आपको सभी मोड्स मिल जाएंगे, कॉल को पिक करने के एंड स्विच कट करने के ऑप्शन मिल जाते हैं एंड साथ साथ में इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स भी इस इधर साइड प्रोवाइड कर दिए गए हैं। नीचे की तरफ आपको यहाँ पे इस कार के अंदर सेफ्टी का बहुत अच्छा ख्याल रखा गया है, क्योंकि इस कार के अंदर आपको टोटल एट एयर बैग्स मिल जाएंगे एंड साथ में ही ये कार फाइव स्टार रेटेड है ग्लोबल एनकैप की तरफ से। यहाँ पे आपको ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं, डिफरेंट ड्राइव मोड्स आपके इस कार के अंदर प्रोवाइड किया गया है। आप ऊपर देख सकते हैं नॉर्मल प्रोवाइड किया गया है, स्पोर्ट प्रोवाइड किया गया है, इको प्रोवाइड कर दिया गया है। अब भाई Range देखिए आप अलग तरीके से बढ़ती है, जैसे नॉर्मल पे आप देख सकते हैं चार सौ एक किलोमीटर की Range आपको दिखा रहा है। अगर मैं इसको स्पोर्ट पे करता हूँ तो 389 किलोमीटर्स की दिखाएगा एंड अगर इको पे कर देता हूँ तो 413 किलोमीटर की Range दिखाता है। अगर इसके कुछ battery pack की बात करें तो टोटल इसके अंदर आपको 77.4 किलोवाट की बैटरी मिल जाती है, जो कि यहाँ पर नीचे प्लेस की गई है पूरे ही फ्लोर पे। एंड इसकी जो कि टोटल ओवरऑल Range की बात किया जो कंपनी क्लेम करती है वो आपकी 550 किलोमीटर्स की है, लेकिन अगर आप इसको रियल टाइम में देखा जाए, रियल वर्ल्ड में देखा जाए तो 480 तक के किलोमीटर्स की Range आपको इस कार के अंदर मिल जाएगी। सामने की तरफ आप यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे आपको मिलता है 12 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम एंड काफ़ी ही बड़ा इंफोटेनमेंट सिस्टम प्रोवाइड किया गया है। ये थोड़ा सा कर्वी प्रोवाइड किया गया है, वो स्ट्रेट नहीं दिया गया है। सबसे पहले इसमें कुछ features की बात किया जाए, काफ़ी ज़्यादा सी features के अंदर प्रोवाइड कर दिए गए हैं। अब देखिए इसमें होम पे आपको यहाँ पे ईवी का ऑप्शन मिल जाता है, मैप का, नेविगेशन का, फ़ोन का, फ़ोन प्रोजेक्शन के, climate, valet mode, quiet mode, radio and कई सारे किया कनेक्ट के इसमें कई सारे features प्रोवाइड कर दिए गए, जिसके अंदर आप शेयर डेस्टिनेशन भी कर सकते हैं, व्हीकल डायग्नोस्टिक भी कर सकते हैं, साथ में स्पोर्ट्स के यहाँ पे कई सारे मोड्स प्रोवाइड किए गए हैं, वेदर भी प्रोवाइड कर दिया गया है। तो मतलब यार features की इसमें तो कमी बिल्कुल भी रखी ही नहीं गई है। चलिए मैं पीछे की तरफ मैं आता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ईवी का एक ऑप्शन प्रोवाइड किया गया है। अगर मैं ईवी पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी तरीके से पूरी जानकारी मिल जाती है इस कार के बारे में, कितनी ज़्यादा इस बैटरी इसके अंदर बची हुई है, साथ में कितना ज़्यादा ईवी ट्रांसफ़र आप चार्ज कर सकते हैं। हाँ, जो कि मैंने पीछे अभी आपको बताया था कि इस कार की मदद से आप ईवी टू ईवी, मतलब अगर आपके पास किया की EV6 मॉडल है तो आप अपने दोस्त की कार को भी चार्ज कर सकते हैं, यहाँ से अपने चार्ज को ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं अगर उसको चार्ज की ज़रूरत है तो। यहाँ पे आप इसके Range को देख सकते हैं जो कि 413 किलोमीटर्स की Range आपको यहाँ पे दिखा रहा है। साथ में यहाँ बता दे रहा है 432 किलोमीटर्स के बाद ये कार टोटली स्टॉप हो जाएगी, तो उससे पहले आपको यहाँ पे चार्ज कर लेना है कार को। एंड उसी के साथ और पीछे हम देखते हैं तो कार में क्या क्या features मिलते हैं। मैप आपको इसमें प्रोवाइड किया ही गया है, साथ में इसके अंदर आपको Android Auto and Apple CarPlay wirelessly connectable तो मिल ही जाता है। यार इतनी महंगी कार दे रहे हैं तो इतना सब कुछ तो आपको मिलने ही वाला है। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं आपके इसके हम इंस्ट्रूमेंट कंसोल को। यहाँ पे भी आपको एक पूरी स्क्रीन प्रोवाइड की गई है, काफ़ी बड़ी साइज़ की स्क्रीन प्रोवाइड की गई है एंड इसके भी आप कई सारे यहाँ पे डिस्प्ले को चेंज कर सकते हैं। ऊपर की तरफ यहाँ देखते हैं आप पार्किंग ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको यहाँ पे लेन असिस्ट दिखाई दे रहा है एंड सभी तरीके के यहाँ पे ऑप्शन डिफरेंट डिफरेंट दिखाई दे रहे होंगे। पहले इसको इको पे सेट कर रखा है, अभी टेम्परेचर भी नीचे आपको यहाँ पे बताती रहती है। कार साथ में कार में बैटरी बता देता है 39.8 किलोवाट के यहाँ पे बैटरी पे चार्ज इस टाइम पे है। स्टीयरिंग व्हील के अगर आप राइट साइड में देखते हैं, हाँ स्टीयरिंग व्हील के अगर लेफ्ट साइड में देखते हैं तो यहाँ पे वाइपर कंट्रोल, राइट साइड में आपको यहाँ पे हेडलाइट कंट्रोल मिल जाते हैं। उसी के नीचे आपको पैडल शिफ्टर मिलते हैं। पैडल शिफ्टर इसके काम आते हैं जो कि रिवर्स चार्जिंग के लिए यूज़ किए जाएंगे। एंड नीचे की तरफ आप इसके पैडल्स देख सकते हैं, दो पैडल्स आपको प्रोवाइड किया गया ब्रेक के लिए एंड एक्सेलरेशन के लिए। एंड इस साइड आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है इसके बोनेट को ओपन करने के लिए। अगर आप इधर बटन देखते हो तो यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन प्रोवाइड किया गया है, पार्क असिस्ट के पार्किंग सेंसर्स के ऑन ऑफ करने के बटन यहाँ पे प्रोवाइड कर दिए गए हैं। साथ ही यहाँ पे चार्जिंग का जो सॉकेट उसे ओपन करने का बटन दिया गया है। यहाँ पे आप इसको प्रेस करके रखेंगे तो आपका इसका बूट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हेडलाइट को एडजस्ट करने के बटन यहाँ पे प्रोवाइड कर दिए गए हैं। मतलब एम्बियंस लाइटिंग सोच सकते हैं आप एसी वेंट्स के नीचे प्रोवाइड किया गया, मतलब पूरे ही कार में आपको एसी वेंट्स के नीचे आपको एम्बियंट लाइटिंग प्रोवाइड कर दी गई है। चलिए अब आते हैं सेंटर की तरफ। अब यहाँ पे थोड़ा सा यार बिजी मामला है कि सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे दो नॉब्स प्रोवाइड किए गए, बाकी यहाँ पे कोई भी बटन प्रोवाइड नहीं किया गया है। बस सेरेमिक में यहाँ पे आपको एक बटन प्रोवाइड कर दिया गया है इसका हैजार्ड लाइट का। साथ में यहाँ पे सभी तरीके के कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं, सभी यहाँ पे टच कैपेसिटी बटन्स दिए गए हैं, किसी भी तरीके का फिजिकल बटन प्रोवाइड नहीं किया गया है। आप सोच रहे होंगे यहाँ पे तो एसी के बटन दिए गए हैं, अब यहाँ पे उसके सारे इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स कहाँ पे हैं? सो इंफोटेनमेंट कंट्रोल आपको एक क्लिक करने से सभी तरीके के इंफोटेनमेंट कंट्रोल हो जाएगा। मतलब जो आपके नॉब्स दिए गए थे अब ये नॉब कन्वर्ट हो चुके हैं इसके लिए इंफोटेनमेंट के कंट्रोल के लिए ट्यूनिंग का एंड साथ में वॉल्यूम का। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के साथ इसमें एसी मिल जाएगा आपको। यहाँ पे सभी तरीके के एसी के ऑप्शन मिलते हैं एंड साथ में यहाँ पे ड्राइवर ओनली ऑप्शन मिलता है। इसका मतलब ये है कि अगर मैं इसको क्लिक कर देता हूँ तो सभी तरीके की एयर जो है वो हर तरफ से कट हो जाएगी और सिर्फ मेरे को, मतलब इसे ड्राइवर को ही एसी की हवा मिलने वाली है। तो ये फीचर इसलिए काम का हो सकता है कि अगर कोई पर्सन अकेला ड्राइव कर रहा है और वो नहीं चाहता है कि पूरी ही कार में आ, सारी एसी की हवा जाए और धीप स्लो पे चलाना चाहता है, बैटरी को बचाना चाहता है, तो वो ऐसा काम कर सकता है, जो कि बहुत ही अच्छा फीचर प्रोवाइड किया गया है। उसी के नीचे अगर आप बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा खाली स्पेस मिल जाती है। ये स्पेस आपको काफ़ी ज़्यादा दी गई है, इसमें आप अच्छा खासा स्टोर कर सकते हैं सामान को। नीचे की तरफ आपको यहाँ पे सॉकेट मिल जाएंगे, यहाँ पे आपको एक यूएसबी टाइप सी मिल जाएगा, यूएसबी मिल जाएगा सॉकेट एंड उसी के नीचे यहाँ पे 12 वोल्ट का power socket and USB type C का एक और सॉकेट आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है कि फास्ट चार्जिंग के लिए है। यहाँ पे देख सकते हैं एक हुक भी प्रोवाइड कर दिया गया है आपको। उसी के साथ अब आते हैं सेंटर की तरफ। अब यह सेंटर मामला यहाँ पे काफ़ी बिल्कुल ऐसा लगता है कि आप किसी रॉकेट के अंदर बैठ गए हैं, किस तरीके से इसमें प्रोवाइड किया गया है।
यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है, मतलब कि इंजन क्या मोटर और स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है। साथ में आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है सभी के कंट्रोल, सीट के कंट्रोल दिए गए हैं। यहाँ पे जो इसकी सीट है वो फ्रंट सीट वेंटिलेटेड सीट है, साथ साथ में सीट हीटेड सीट भी प्रोवाइड किए गए हैं। एंड एक और जो फीचर अच्छा दिया गया वो यहाँ पे दिया गया है स्टीयरिंग व्हील भी यहाँ पे आपको हीटेड ही मिलता है, जो कि विंटर्स में काफ़ी अच्छा काम करने वाला है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एम्बिएंट लाइट को लगाया गया है, दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं यहाँ पे। साथ में आपको यहाँ पे ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं, आपको रिवर्स न्यूट्रल एंड ड्राइव का यहाँ पे एक नॉब प्रोवाइड किया गया है। उसी के नीचे आप बढ़ेंगे ऑटो होल्ड का ऑप्शन, यहाँ पे 360 डिग्री कैमरा व्यू ओपन करने के लिए यहाँ पे सेंसर्स के ऑप्शन मिल जाते हैं। उसी के नीचे यहाँ पे आपको मिलता है एक वायरलेस चार्जर एंड साथ में ये वायरलेस चार्जर कूल्ड भी है, क्योंकि यार आपके फ़ोन गर्म हो जाते हैं वायरलेसली चार्ज होते होते, तो ये चीज़ अच्छी दी गई है कि फ़ोन हीट नहीं करेंगे। उसी के नीचे यहाँ पे आपको मिल जाता है एक आर्मरेस्ट, काफ़ी ब्रॉड साइज़ का दिया गया है एंड इसी के अंदर काफ़ी ज़्यादा स्पेस भी प्रोवाइड कर दी गई है। सो फ्रंट से कार काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड है एंड इसके अंदर आपको जो हेडसअप डिस्प्ले मिलती है ना, काफ़ी बड़े साइज़ की मिलती है, जो कि नॉर्मल हेडसअप डिस्प्ले नहीं, क्योंकि इसके अंदर दुनिया भर के features दिए गए हैं। जो features आपको सभी इसमें आपको मिलते हैं इंस्ट्रूमेंट कंसोल में, वो सारे के सारे features आपको उस सिस्टम के अंदर भी मिल जाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा ही लग्जूरियस इस कार को बनाया गया है। ऊपर की तरफ आएंगे तो I R V M इसमें पूरी तरीके से ऑटोमेटिक मिलते हैं, इसमें कुछ भी आप मैनुअल नहीं करेंगे। सबसे बेस्ट चीज़ इसका ये मिलती है। एंड उससे भी अच्छी चीज़ अगर आप दिखाऊं तो सेंटर में आपको दिखाते हैं, ये यहाँ पे प्रोवाइड किया गया पूरा पूरा सिस्टम, जिसमें आपको यहाँ पे माइक की प्लेसमेंट दी गई है। यहाँ पे आप इसको प्रेस करेंगे तो इसकी सनरूफ ओपन हो जाएगी एंड यहाँ से आप इसके लैम्प को ऑन ऑफ कर सकते हैं। साथ में एक चीज़ बहुत ही अच्छी प्रोवाइड की गई है कि आप इसको सिर्फ टच करेंगे एंड इसका आपका कैबिन लैम्प इल्यूमिनेट हो जाएगा। तो यार features हैं, प्रीमियम है। यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक फिनिश का यूज़ किया गया है, एसओएस का बटन यहाँ प्रोवाइड किया गया है, किया कनेक्ट का बटन यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। चलिए मैं इसके सनरूफ को ओपन करके दिखाता हूँ कितनी बड़ी इसमें सनरूफ प्रोवाइड की गई है आपको। काफ़ी ही बड़ी साइज़ की सनरूफ इसके अंदर आपको प्रोवाइड कर दी गई है। सनरूफ का क्विक बंद करते हैं, काफ़ी ज़्यादा गर्मी हो रही है दोस्तों, इतनी ज़्यादा मेहनत करके हम आपके लिए वीडियो बना रहे हैं, तो हमारे वीडियो को एक लाइक तो बनता ही है एंड चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा दोस्तों। चलिए उसी के साथ अब आप देखते हैं यहाँ पे इसके ग्लव बॉक्स को, तो काफ़ी यूनिक स्टाइल में ग्लव बॉक्स दिया गया है। यहाँ पे आप इसके बटन को प्रेस करते हैं एंड सॉफ्ट टच के साथ इसका ग्लव बॉक्स ओपन हो जाता है। काफ़ी बड़ा साइज का इसमें आपका डैशबोर्ड दिया गया है, जिसकी वजह से आपका जो ग्लव बॉक्स है वो काफ़ी ब्रॉड दिया गया है एंड इसमें अंदर आपको वाइट लाइट प्रोवाइड की गई है यार, मतलब कि क्या ही कर रहा है यार किया, मतलब कि इतना कुछ इसके अंदर दे दिया है। हाँ पैसा भले ही ज़्यादा चार्ज करा लेकिन features की आपको कमी फील नहीं होनी, लगेगा नहीं आपके एक सस्ती गाड़ी में बैठे हुए हैं यार, मतलब कि ऐसी कंपनी आपको इतने अच्छा मॉडल देती है। साथ में आपको इसके अंदर टोटल सिक्स स्पीकर्स मिलते हैं जो कि मेरेडियन के सराउंड सिस्टम के साथ आते हैं। यार काफ़ी अच्छा सराउंड सिस्टम है। सो, एक और मैं आपको फीचर दिखाना चाहूँगा कि जैसे मैं अपनी सीट को, ड्राइवर सीट को अगर मैं एडजस्ट करता हूँ तो सभी ऑप्शन वहाँ पे आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम पे मिल जाते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंस हो जाती है कि मेरी सीट आगे बढ़ रही है। देखिए आप देख सकते हैं जैसे मैं कार को आगे की तरफ सीट पुश कर रहा हूँ सभी तरीके की आपको यहाँ पे विजुअल्स मिल जाते हैं। इसके मैं लंबा सपोर्ट का देख सकते हैं, मैं इंक्रीज़ कर रहा हूँ, डिक्रीज़ कर रहा हूँ, सब आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है। काफ़ी अच्छी चीज़ लगती है यार ये चीज़ें, क्योंकि ये कंपनी फ्यूचर पूरी तरीके से futuristic अपने आप को करती चली जा रही है, क्योंकि आगे आने वाला ज़माना ही पूरी तरीके से ईवी का ही है। एंड ईवी में इतने सारे features हो तो ये आदमी ईवी क्यों ही ना ले। तो ये था कुछ हमारा फ्रंट प्रोफाइल का review. चलते हैं कुछ इसके बैक प्रोफाइल में एंड देखते हैं वहाँ क्या कुछ खास मिलता है। इतने सारे features वहाँ दिए ही गए हैं फ्रंट में, तो पीछे भी कंफर्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रोवाइड किया गया है। तो चलिए मैं बैठता हूँ कार के कुछ बैक प्रोफाइल में एंड दिखाता हूँ कितनी ज़्यादा स्पेस आपको प्रोवाइड की जाती है। जैसे ही मैं कार के अंदर बैठता हूँ तो सबसे पहले आप देख सकते हैं मेरे को कितनी ज़्यादा ही नी रूम इसमें प्रोवाइड किया जा रहा है। अच्छा खासा मुझे हेडरूम भी प्रोवाइड किया जा रहा है। एंड यहाँ पे दो कैबिन लैम्प आपको प्रोवाइड किए गए जो कि यहाँ पे बटन के साथ में मिल जाएंगे। नीचे की तरफ आप यहाँ देखते हैं तो किसी भी तरह का एसी वेंट यहाँ मिलता है। तो यार एसी वेंट है कहाँ पे? तो एसी वेंट दोस्तों यहाँ पे, एसी वेंट यहाँ पे आपको पिलर्स पे प्रोवाइड किए गए हैं, जो कि यार काफ़ी अच्छी कूलिंग प्रोवाइड करने वाले हैं। सेंटर में वैसे भी पैर के ऊपर लगती थी, कोई मतलब भी नहीं निकलता था। हाँ, बस एक चीज़ से शिकायत थोड़ी सी रह गई कि यहाँ पे आपको battery pack के वजह से जो इसका आपका बेस है वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ आ गया, जिसकी वजह से आपके पैर ऊपर की तरफ ऐसे उठे हुए लगेंगे, जिसकी वजह से यहाँ पर जो अंडर थाई सपोर्ट है वो कम हो जाता है। तो आपको इस तरीके से आगे पूरे पैर करके बैठने पड़ेंगे, जिसकी वजह से आपको सपोर्ट अच्छा खासा ही मिल पाएगा। तो बस खाली ये है गड़बड़ थोड़ी सी हो गई क्योंकि यह बैटरी नीचे लगी हुई है। कार के पीछे की जो रो है वो भी पूरी तरीके से यहाँ पे सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट के साथ में आती है। एंड यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया गया है नीचे की तरफ हैंड, यहाँ पे एक आपको हैंडल प्रोवाइड किया गया जिससे आप इसके रेक्लाइन ऑप्शन को भी बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। कार की सीट आपको आइसोफिक्स सीट किस मिलती हैं। अगर मैं इसके कुछ हैंडरेस्ट को ओपन करता हूँ तो आप इसके हैंडरेस्ट को कुछ इस तरीके से देख सकते हैं, जो कि यहाँ पे भी वीगन लेदर का यूज़ प्रॉपरली किया गया है। दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं, साथ में आप इसको अगर बंद कर सकते हैं, अगर कप होल्डर नहीं तो यहाँ पे आपकी एक स्पेस मिल जाती है जिसके अंदर आप कुछ भी अच्छा सामान रख सकते हैं। कार, कार में स्पेस का यूटिलाइजेशन काफ़ी अच्छे से तरीके से किया गया है कार में। कार का जो बैक प्रोफाइल है काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस है और एयरी फील होता है, मतलब आपको सफोकेशन फील नहीं होने वाला। क्लस्ट्रोफोबिक तो आप इसमें फील ही नहीं करेंगे क्योंकि यार इतनी अच्छी कार प्रोवाइड की गई है तो कैसे आप क्लस्ट्रोफोबिक फील कर सकते हैं। सामने का डैशबोर्ड देख सकते हैं, बिल्कुल एरोप्लेन लग रहा है देखने में यार, सड़क पर चलता हुआ एयरप्लेन है ये, समझ लीजिए। तो ये था कुछ बैक प्रोफाइल। चलिए अब इसका ओपन करते हैं बोनेट एंड वहाँ पे देखते हैं क्या कुछ देखने को मिल रहा है वहाँ पे, क्योंकि एक थोड़ा सा स्पेस प्रोवाइड किया गया है वो मैं आपको वहाँ पे जाके अभी दिखाता हूँ। अच्छा दोस्तों, अभी आप ये चीज़ सोच रहे होंगे कि यहाँ पे पीछे की तरफ क्या आ, ख्याल नहीं रखा गया कि कोई भी तरीके का वो नहीं प्रोवाइड किया गया, बोलते हैं सी टाइप की या चार्जिंग सॉकेट नहीं प्रोवाइड किया गया। नहीं दोस्तों, वो भी प्रोवाइड किया गया है। ऐसे कैसे किया चूक जाएगी, तो यहाँ प्रोवाइड किया गया, सीट के पीछे प्रोवाइड किया गया, जो कि मुझे लगता है काफ़ी हद तक अच्छी जगह है, क्योंकि आप यहाँ पे वायर को कनेक्ट करके नीचे यहाँ पे आराम से नीचे यहाँ पे फ़ोन रख सकते हैं या अपने हाथ में यूज़ कर सकते हैं फ़ोन को। एंड पीछे की तरफ आपको यहाँ पर स्पेस प्रोवाइड की जाती है, सीट के पीछे ही प्रोवाइड कर दी गई स्पेस को। और ऊपर की तरफ यहाँ पे आप देख सकते हैं एक स्पेस प्रोवाइड की गई है, यहाँ पे आप कुछ अपना टांग सकते हैं। यहाँ पे आपको हुक भी प्रोवाइड किया गया है एंड साथ में आपको यहाँ पे ग्रैब हैंडल्स प्रोवाइड किए गए हैं। कार के बोनेट को ओपन करने के लिए यहाँ पे आपको हुक प्रोवाइड किया गया है, जिसको आप प्रेस करेंगे तो ये आपका बोनेट ओपन हो जाएगा। दिखाता हूँ बोनेट के अंदर आपको क्या मिलता है।
हाँ सबसे पहली चीज़ हाइड्रोलिक शर्ट्स के साथ आपको यहाँ पे बोनेट के मिल जाता है। यार काफ़ी ब्रॉड बना हुआ है इसका का बोनेट। सामने आप यहाँ पे देख सकते हैं ईवी की बैजिंग मिल जाएगी। अब इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे कुछ स्पेस मिल जाती है, इसको आप ओपन कर सकते हो। तो यहाँ बैटरी का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे इसी के नीचे आपके मोटर को प्लेस किया गया है। इंसुलेशन भी ऊपर की तरफ प्रोवाइड कर दिया गया है। आवाज़ तो वैसे भी कार करती ही नहीं है, फिर भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है किया की तरफ से। यहाँ पे आपको सभी कूलेंट मिल जाएंगे एंड नीचे की तरफ आपको यहाँ पे मोटर प्लेस किया गया है। काफ़ी ज़्यादा ही थर्ड साउंड अच्छा दिया गया कार में एंड कार यार मजबूत बनाई गई है। फाइव स्टार रेटेड कार है यार, हो भी क्यों ना मजबूत ही है। I hope दोस्तों मैंने सभी चीज़ें इस कार के बारे में बता दी हैं एंड कुछ भी अगर रह जाता तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। एंड सो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें एंड इसको शेयर करें ताकि सभी के तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। हमारे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।